तादर नमन कर रहे हैं और देशवासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पालम एरपोर्ट पहुंचे हैं इस वक्त हमारे इन देश के वीर सपूतों को शधांजली अर्पित करने के लिए देश के लिए एक अपूर न और प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त पुषपांजली के जर्ये इन वीर सपूतों को शधांजली अर्पित करते हुए प्रधार मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंग और ये शधांजली प्रधान मंत्री की ओर से नहीं बलकि पूरे देश की ओर से श्रधान्जली दे रहा है देश प्रहारमंति नरेंद्र मोदी देश्वासियों की ओर से इन राश्ट्रनायक बलिदानियों को विनम श्रधान्जली दे रहे हैं चीफ आफ डिफेंस स्टाफ श्रिबेपन रावत और उनकी पतनी सहित सैन अधिकारियों का निधन अतियंत दुखत और राश्ट्र के लिए अपूर्णियक शती है पिधान मंत्री ना रेंडर मोदी जेनरल बिपन रावत को पुष्पांजली अर्पिद करते हुए शधानजली अर्पिद करते हुए और अब उनकी पतनी मधुलिका रावत जी को भी पुष्पांजली देते हुए और अब ब्रिगेजर एलस लिदर को भी शधांजली देते हुए पधान मंत्री इस दुरघटा में सीजेस के साथ अन्य बारा लोग हैं जो शहीद हुए हैं इन में जनरल विपिन रावत उनके पतनी के अलावा ब्रिगेजर एलस लिदर लेटनियन करनल हरचिंदर सिंग, विंक मांडर P.S. चौहान, स्कौर्डन लीडर केिस सिंग, नाएक गुरसेवक नायक Jitendra कुमार, लांस नाएक विवेक कुमार, लांस नाएक साइ्टेजा, जुनियर वारेंट ओफिसर दास, जुनियर वारेंट ओफिसर एप्रदीप और हवलदार सत्पाल इन सभी को विधान मंत्री नरेंद्र मोधी पूरे देश की उर से विनम्र शर्धांचली दे रहे हैं ये शूरवीर हैं, ये वीर सपूत हैं जिनोंने देश भक्ति का जजबा अपने जीवन में प्रकट किया जिनोंने इस जजबे को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी और आज तिरंगे में लिप्टा इनका पार्थिव शरीर देशवासियों के आँखों में अश्रु तो ला रहा है लेकिन साथ ही ये संदेश आत्मसाथ करने का भी आहवान कर रहा है कि देश भक्ति के लिए जियो देश के लिए जियो देश भक्ति के जज़बे के साथ जियो और इसी संदेश को आज हम सब के लिए जरूरी है आत्मसाथ करना तभी देश के प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर रहे हैं, शधान जली अर्पित कर रहे हैं देश के लिए एक भावुक्षन है जब एक साथ अपने इतने वीरसपूतों को देश ने खोया ऐसे में इनके परिवारचन, इनके परिजनों के साथ उनका दुख साचा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ये ऐसे क्षर हैं, ये ऐसे पल हैं जब दिल में बहुत एहसास उमरते हैं, बहुत से विचार उभरते हैं लेकिन मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त इनी परिजनों के प्रती देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए देश के लिए इन वीर सबुतों का बलिदान, इन परिवार जन का भी बलिदान बहुत बड़ा है इन्होंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सबकी आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है और इन सब के प्रती आज देश की ओर से कृतग्यता और पित कर रहे हैं, प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज एक अफसर जब पुरा देश इन्हें सलाम कर रहा है, एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके प्रती कृतग्यता महसूस कर रहा है पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है पधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी संफून देश के ओर से इने श डधानजले अर्पित की है इनके परिवारजन के प्रतिकर तग्यता अर्पित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भक्ति का जो सबक सबको सिखा रही है आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सेंग तीनों सेनाओं के प्रमुक जिन्होंने देशवासियों की ओर से अपने इन शूर वीरों को शधान चली अर्पित की है पालमे पोट से ये सीधे द्रिश्या आप देख रहें हैं शुधान चली अर्पित कर प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं पालमे इपोट से यहाँ पार्थिव शरीर रखे गए है और इन पार्थिव शरीरों में जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका रावत का पार्थिव शरीर भी मौचूद हैं। जनरल बिपिन रावत जो हमारे देश के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ रहें।